Hello everyone, I welcome you all to Studyniti and this is Success Series by me Smriti, जिसमें हम लोग 60 डेज का कंप्लीट फ्री कोर्स कर रहे हैं of reasoning and quants for prelims and mains examination. तो ये आपके पास सेशंस का स्केड्यूल है कि आपको किस किस दिन कौन कौन से सेशंस मिलेंगे एंड आज के सेशन के हिसाब से हम लोग करने वाले हैं flat and floor based puzzle का Prelims, अ, जो है उसका कॉन्सेप्ट आज हम करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने आपको थर्टीन्थ मई तक अपडेशन दी है अभी, अ, क्लासेस की। इसकी जो फर्दर क्लासेस होंगी उसके बारे में मैं आपको आगे अपडेशन दे दूंगी। तो यहाँ पे this is a banking PDF course जहाँ से आपको पीडीएफ से प्रैक्टिस करनी है आफ्टर दिस क्लास। तो इसके बारे में मैं आपको लास्ट में ब्रीफिंग दूंगी ताकि अभी आपका टाइम वेस्ट ना हो। तो आज के सेशन में हम लोग करेंगे flat and floor based puzzle, flat and floor based puzzle. और ये किसके साथ ही सिमिलर रहता है, रहता है जो हम लोगों ने करी थी ना month based puzzle, day based puzzle, उससे सिमिलर रहेगा, बट यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ फ्लोर्स आ जाएंगे, इतना ही फर्क है। बाकी क्वेश्चन करेंगे तो ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी। देखो फर्स्ट क्वेश्चन ये है, this is a question of floor based puzzle. Flat based जिसमें आएगा उसमें मैं बता दूंगी आपको। This is a question of floor based puzzle, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। देखो क्वेश्चन में क्या बोलता है, देयर आर एट पर्सन्स नेमली, कुछ उनके नाम दे रखे हैं जो कि आठ डिफरेंट फ्लोर्स पे रहते हैं from one to eight, but necessarily not in the same order. एक से आठवें फ्लोर तक रहते हैं। ग्राउंड फ्लोर को बोलते हैं हम लोग नंबर वन एंड टॉप को बोलते हैं हम लोग नंबर एट। तो सबसे पहले हम लोग अपने फ्लोर्स बना लेंगे, eight seven six five four three two one. यहाँ पे मैंने टेबल पहले से इसलिए बना के रखा था बिकॉज अगर फिर मैं बनाने चलूँ तो थोड़ा सा मेसी हो जाता है। और इधर हम लोग लिख लेंगे पर्सन्स को। मैं यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी साथ लेके चलूंगी जैसे हमेशा लेके चलती हूँ। पहली पॉसिबिलिटी इसमें बनाएंगे, दूसरी इसमें बनाएंगे। Clear? R lives on an odd numbered floor, किसी ऑड नंबर्ड फ्लोर पे रहता है लेकिन थर्ड फ्लोर से ऊपर नहीं रहता। थर्ड फ्लोर पे रह सकता है और थर्ड फ्लोर से नीचे रह सकता है। तो ऑड नंबर हमारे पास कौन कौन से आए, एक तो वन आया और एक कौन सा आया, थ्री आया। थर्ड से ऊपर नहीं रह सकता मतलब थर्ड पे डेफिनेटली रह सकता है। एक बार आर यहाँ आ जाएगा, एक बार आर यहाँ आ जाएगा। Two people live between R and Q, R और क्यू के बीच में दो लोग हैं तो नीचे तो नहीं बन सकते, टू पीपल छोड़ के यहाँ पे क्यू आ जाएगा, इधर भी टू पीपल छोड़ के इधर क्यू आ जाएगा। Q lives immediately above B, who lives, uh, O live O immediately above B and who lives on an odd numbered floor. O B के ऊपर रहता है और बी जो है ऑड पे रहता है, मतलब ओ किस पे रहेगा, इवन पे। ठीक है, तो यहां से अगर मैं देखूं तो मेरे पास पॉसिबिलिटीज कौन कौन सी बन रही है? एक तो वन टू वाली बन रही है और एक सेवन एट वाली बन रही है, है ना। और इसमें देखूँगी तो काफी सारी बन रही है। बेटर यही है कि हम लोग क्वेश्चन को आगे प्रोसीड करें। B lives above Q, B जो है क्यू से ऊपर रहेगा। अगर क्यू से ऊपर रहेगा तो एक ही पॉसिबिलिटी बनेगी फर्स्ट केस में कि ओ यहाँ पे आ जाए, बी यहाँ पे आ जाए। और इस केस में ऊपर रहेगा तो मेरे पास दो पॉसिबिलिटीज बन रही हैं, या तो बी और ओ यहाँ आ जाए या फिर बी और ओ यहाँ आ जाए। तो मैंने दोनों को एक साथ लिख दिया। Only one person live between D and Q who lives above D. Q किसके ऊपर रहता है? डी के ऊपर, और दोनों के बीच में एक पर्सन का गैप है। तो क्यू से एक पर्सन छोड़ा, नीचे कौन आ गया? डी। क्यू से एक पर्सन छोड़ा, नीचे कौन आ गया? D. P lives immediately below C. P जो है सी के इमीडिएटली बिलो रहता है, मतलब पी और सी के लिए हमें दो स्पेसेस खाली चाहिए। And A lives above P, A जो है पी से ऊपर रहता है। ध्यान देना, अगर मैं ये वाले केस को लेके चलूं, ये वाले केस को जिसमें ओ और बी यहाँ पे आ रहा है, तो मेरे पास सी और पी के लिए कौन सी जगह खाली बच रही है? एक तो ये, एक ये, और इस केस में तो सिर्फ एक ही जगह खाली है, ये वाली, और ए हमारा यहाँ आ जाएगा। उसने बोला है ए पी से ऊपर आता है, तो ए डेफिनेटली पी से ऊपर आ रहा है। मेरा ये वाला केस एकदम सही बना है, मतलब डेफिनेटली ये गलत होने ही वाला है। देखो कैसे, इधर ए आएगा तो पी से नीचे आया, ये भी कैंसिल। और अगर मैं ओ और बी को यहाँ पे रखती हूँ और सी और पी को यहाँ रखती हूँ तो देखो फिर भी ए हमारा यहीं आ रहा है, जबकि ए पी से कहाँ आना चाहिए? ऊपर आना चाहिए। तो ये केस अपने आप ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाता है। हमारा फर्स्ट केस जो है वो एकदम सही बना है। आई होप आपको ये चीज क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, ये भी हमारा फ्लोर बेस्ड पजल है, आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम लोग बनाना शुरू करते हैं। करते हैं शुरू। देयर आर इलेवन पर्सन्स, पर्सन्स के नाम दे रखे हैं जो कि इलेवन फ्लोर्स, uh, बिल्डिंग में रहते हैं on different floors from top to bottom, such that ground floor को हम लोग बोलते हैं नंबर वन और टॉप फ्लोर को बोलते हैं नंबर इलेवन। तो इलेवन से लिखते हैं eleven, ten, nine, four, three, two, one. सारे के सारे फ्लोर्स बन गए। अब बनाना शुरू करते हैं। P lives above U, P जो है यू से ऊपर रहता है, तो कहीं पे भी रह सकता है, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन नोट कर लेंगे, जब रिक्वायर्ड होगा तभी नोट करेंगे। X lives above T but not immediately above. X जो है टी से एकदम ऊपर रहे, अ, टी से ऊपर रहेगा लेकिन एकदम ऊपर नहीं रहेगा। T does not live immediately above और बिलो आर, तो टी के ऊपर नीचे आर नहीं हो सकता, या फिर बोलो आर के ऊपर नीचे टी नहीं हो सकता।
तो यहाँ पे आर है, टी यहाँ पे भी नहीं आ सकता, टी यहाँ पे भी नहीं आ सकता। इस तरीके से मुझे अच्छे से समझ में आ रहा है, ठीक है। V lives on seventh floor, V seventh पे रहता है, तो दोनों पॉसिबिलिटीज को मैं साथ लेके चलूंगी। Two person live between W and V, W और वी के बीच में दो पर्सन है, तो अगर ऊपर से देखूं तो W यहाँ आ जाएगा और अगर नीचे से देखूं तो W यहाँ पे आ जाएगा। S lives immediately above W, S जो है W से इमीडिएटली अबव है तो S को मैंने यहाँ पे लगा दिया। Number of person living above S is same as the number of person living below Q. जितने S से ऊपर रहते हैं उतने ही Q से नीचे रहेंगे। S से ऊपर यहाँ पे देखो कोई भी नहीं है, इलेवेंथ फ्लोर पे है, मतलब Q से नीचे भी कोई नहीं होगा। इस केस में S से ऊपर कितने हैं, 1 2 3 4 5 6, तो Q से नीचे भी कितने होंगे, 6, 1 2 3 4 5 6। क्या हम लोग यहाँ Q को लिख सकते हैं? नहीं लिख सकते, मतलब ये वाला पूरा केस अपने आप ही कैंसिल आउट हो गया। 5 person live between U and Z, who lives below V. U और Z के अंदर 5 लोग रहते हैं जो कि V से नीचे रहता है। V से नीचे आ जाएगा Z और U और Z के बीच में 5 लोग हैं, तो 1 2 3 4 5 इस तरीके से। Only one person live between V and R, V और R के बीच में एक ही person and Y lives above R. तो V और R के बीच में एक पर्सन है तो R या तो यहाँ पे बन सकता है या नीचे एक गैप छोड़ के यहाँ पे बन सकता है। दो प्लेसेस हैं R की और Y जो है R से नीचे है, Y जो है R से नीचे है तो इसको हम लोग इधर लिख लेते हैं Y is below R। ठीक है, अब बनाना शुरू करें। देखो हमारे पास मैक्सिमम केस हम यहाँ से कवर कर सकते हैं, जिसमें हमें पता है कि Z जो है V से नीचे है और U और Z के बीच में 5 लोग हैं। तो अगर मैं थोड़ी सी कॉमन सेंस लगाऊं कि V के नीचे Z है तो डेफिनेटली U जो है Z के ऊपर होगा। देखो अगर मैं मिनिमम केस लूं ये भी, तो 1 2 3 4 5 U नहीं आ सकता, मतलब U डेफिनेटली ऊपर आने वाला है। तो हम लोग इस डबल एरो को हटा देते हैं। यहां से चेक करके देखा नहीं बन रहा। अब यहां से किसको चेक करेंगे हम लोग, Z को। नीचे तो बनेगा नहीं, 1 2 3 4 5 नहीं बन सकता। यहां से चेक करेंगे 1 2 3 4 5 नहीं बन सकता। यहां से चेक करेंगे 1 2 3 4 5, यहाँ पे कौन बन सकता है, U। और अगर और नीचे से चेक करेंगे तो 1 2 3 4 5, यहाँ पे U नहीं बन सकता, मतलब U और Z की जगह हमने देख ली कि कहाँ कहाँ पे आएगा, तो एक्स्ट्रास को हम लोग रिमूव कर देते हैं यहाँ से।
हम लोगों ने कहाँ बनाया था? Let me check once. One two three four five, यहाँ पे कौन आ जाएगा? जी यही था ना, one two three four five, Z आ गया हमारे पास यहाँ पे। एक मिनट, मैंने यहाँ पे रखा था ना पहले, तो one two three four five, U यहाँ पे भी तो आ सकता है। और अगर मैं नीचे रखूं तो one two three four five, U यहाँ पे भी आ सकता है। अच्छा, तो दोनों केसेस बन रहे हैं, तो दोनों केसेस को हम यहाँ पे लिख लेते हैं। इट्स बेटर दोनों केसेस को लिख लेते हैं। और आर वी से एक नीचे था तो आर यहाँ पे भी आ सकता है। उसके बाद बोला गया है कि one person live between V and R हो चुका है, वी जी के नी-, वी के नीचे जी है, ये भी हो चुका है, एस और क्यू भी हो चुका है, और आर से ऊपर नीचे टी नहीं आएगा। कंसिडरिंग यू के ऊपर कौन है? पी है। अगर मुझे यू के ऊपर पी को लगाना है तो यू अगर मैं यहाँ पे लगाऊं तो पी ऊपर नहीं आ सकता, यू अगर मैं यहाँ पे लगाऊं तो पी डेफिनेटली यहाँ आ सकता है, तो पी की जगह तो हमें मिल गई, तो आर तो डेफिनेटली यहाँ आएगा ही नहीं, तो आर आ जाएगा फिफ्थ फ्लोर पे। यहाँ पे मेरे पास आ जाएगा पी और आर आ जाएगा फिफ्थ पे। अगर यू यहाँ पे आया तो one two three four five, Z हमारा कहाँ आ जाएगा? सेकेंड फ्लोर पे। अब आर से ना तो ऊपर ना तो नीचे टी आएगा, तो टी हमारा यहाँ आ जाएगा। क्लियर? टी के ऊपर एक्स है और यू के ऊपर पी है, ये हमें पता है। आर के नीचे वाई है, अगर आर के नीचे वाई है तो वाई यहाँ पे आ जाएगा और टी के ऊपर एक्स है तो एक्स यहाँ पे आ जाएगा। This is the final arrangement जो हमारे पास बनी है इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, सारी की सारी कंडीशंस को देखते हुए। आई होप आपका भी यही अरेंजमेंट बना होगा। बाकी मैं इसको, अ, एक्स्ट्राज को यहाँ से इरेज कर देती हूँ और थोड़ा सा क्लियरली लिख देती हूँ कि कौन कौन कहाँ कहाँ पे आएगा। ये यहाँ पे मेरे पास कौन था? यू था और इधर मेरे पास एक्स था। तो this is the final arrangement जो हमारे पास बन चुकी है। आई होप ये आपको क्लियर होगा। अगला क्वेश्चन देखो, स्क्रीनशॉट ले लो, फिर बनाना शुरू करते हैं हम लोग। This is also a question of floor based person. Flat वाली आगे आएँगी एंड यहाँ पे कलर्स का भी रोल है। ओके, क्या बोला गया है? टेन पर्सन हैं जो कि डिफरेंट फ्लोर्स रह रहे हैं टेन स्टोरी बिल्डिंग के। Three of them like colours, सिर्फ तीन को ही कलर्स पसंद है और हम लोगों को फ्लोर नंबर दे रखे हैं। तो टॉप मोस्ट टेन सारे के सारे फ्लोर्स हम लोग बना लेते हैं।
It's done. Information देखो, अब यहाँ पे हम लोग लिखेंगे पर्सन और यहाँ पे हम लोग लिखेंगे कलर। सिमिलरली मैं हमेशा दो केस बना के चलती हूँ, तो दो केस ही बना के मैं चलूंगी। I lives two floors above the person who likes blue. Blue से दो फ्लोर्स ऊपर कौन रहेगा? आई रहेगा। दो फ्लोर्स ऊपर का मतलब क्या है? दो फ्लोर्स ऊपर का मतलब क्या है कि आई जो है ब्लू से ऊपर वाले दूसरे फ्लोर पे रहेगा। अगर वो बोलता ना at a gap of two floors, फिर मैं दो फ्लोर्स का गैप देके आई और ब्लू को लगाती, बट उसने बोला है टू फ्लोर्स अबव, मतलब ऊपर वाले सेकंड फ्लोर पे हमें किसको लगाना पड़ेगा? आई को। समझ में आ गया? तो इसको हम लोग बना लेते हैं, यहाँ से थोड़ा सा क्लियरली बना लेंगे। ये हमारे पास है ब्लू, ठीक है, इसके सामने एक पर्सन होगा, इसके सामने एक पर्सन होगा, और दूसरे फ्लोर पे कौन आ जाएगा? आई आ जाएगा। More than three person live below the one who likes blue. Blue से नीचे तीन से ज्यादा लोग रहेंगे, मतलब ब्लू से नीचे चार से लेकर कितने लोग रह सकते हैं? मतलब तीन से ज्यादा है तो इसको तीन से ज्यादा ही बना देंगे। That means blue वाला मिनिमम मिनिमम कौन से फ्लोर पे आ सकता है? फिफ्थ पे, तभी उसके नीचे चार लोग रहेंगे and this is more than three. तो ब्लू वाला मिनिमम फाइव से शुरू होगा, बाकी निचले फ्लोर्स पे वो नहीं आएगा। क्लियर? आगे लिखा है D lives at least three floors above I. I से तीन फ्लोर एटलीस्ट ऊपर डी रहता है। एटलीस्ट ऊपर का मतलब क्या है कि कम से कम। देखो अगर मैं ब्लू को किस पे रखती हूँ, फाइव पे बोला था मैंने, तो उसके एक और दूसरे फ्लोर पे कौन आ जाएगा? आई आ जाएगा। मेरे पास ग्यारह लोग हैं क्या? टेन स्टोरी बिल्डिंग, ठीक है। कौन आ जाएगा? आई आ जाएगा। और डी एटलीस्ट तीन फ्लोर्स अबव रहता है, मतलब आई से तीसरे फ्लोर पे रह सकता है या उससे ऊपर रह सकता है। तो तीसरे फ्लोर पे तो मुझे वन टू थ्री डी दिख रहा है, तो तीसरे फ्लोर पे आ जाएगा, उससे ऊपर नहीं बन रहा। मतलब मेरे पास आई भी आ गया, ब्लू भी आ गया। मैक्सिमम केस मेरे पास ये बन गया कि ब्लू हमारा फिफ्थ पे आ जाए, तो बाकी की कंडीशंस को हम लोग हटा देते हैं। आगे देखो, A lives on an odd numbered floor and immediately above G. G से इमीडिएटली अबव ए है और ये ऑड पे है, मतलब जी किस पे होगा? इवन पे। ए डजेंट लाइक ब्लू, तो ए फिफ्थ पे नहीं आएगा, इसको कॉर्नर पे लिख देती हूँ, ए फिफ्थ पे नहीं आएगा। Two person live between G and J. G और जे के बीच में दो लोग हैं, ऊपर नीचे आ सकते हैं, तो डबल एरो लगा देंगे। C lives immediately above H who doesn't live below four. H जो है उससे इमीडिएटली अबव कौन रहेगा? सी रहेगा, और एच फोर, फोर्थ फ्लोर से नीचे तो रहेगा ही नहीं। फोर्थ फ्लोर से नीचे नहीं रहेगा मतलब ना तो थर्ड पे आ सकता है, ना ही सेकंड पे आ सकता है, ना ही फर्स्ट पे आ सकता है।
Clear? B lives two floors above E. E से दो फ्लोर्स ऊपर का मतलब क्या है? ई से ऊपर वाले दूसरे फ्लोर पे कौन रहेगा? बी रहेगा। Person who likes red lives two floor above B. अब बी से ऊपर वाले दूसरे फ्लोर पे कौन रहेगा? जिसको रेड पसंद है। And F likes green, F को ग्रीन पसंद है, तो यहाँ पे ग्रीन आ जाएगा। क्लियर? समझ में आ गई? अब देखो हम लोग इस चीज को यहाँ से उठा सकते हैं ए और जी से, क्योंकि मेरे पास जी और जे का यहाँ से कनेक्शन बन रहा है। उसने बोला ए जी से इमीडिएटली अबव है और ए ऑड नंबर पे है, जी इवन नंबर पे है। ऑड नंबर अगर मैं देखूँ ए और जी कहाँ पे आ सकते हैं, तो नाइन और एट पे आ सकते हैं, और हमारे पास फाइव पे तो ए नहीं आ सकता, और हमारे पास थ्री और टू पे आ सकता है, जिसमें जी इवन पे आ जाएगा, ए ऑड पे आ जाएगा। दो ही केस हैं, तो यहाँ पे मैं दो ही केस बना लूंगी, दोनों केसेस में हम लोग रख के देख लेंगे। पहले केस में ए और जी को यहाँ रखेंगे, दूसरे केस में ए और जी को थ्री और टू पे रखेंगे। अब जी और जे के बीच में दो लोग हैं, मतलब इधर से दो छोड़े जे आ गया, और इधर से दो छोड़े जे आ गया। जे हमारा किस पे आ गया? ब्लू पे। क्लियर? उसके बाद हम कौन सा लिख सकते, कौन सा ढूंढ सकते हैं यहाँ से? इसने बोला था सी से इमीडिएटली ऊपर कौन रहेगा? एच। ये यूज हो गया, इसको काट दूंगी, मतलब हमें दो स्पेसेस खाली चाहिए सी और एच के लिए, और एच जो है थर्ड, सेकंड और फर्स्ट पे नहीं आ सकता। ऊपर देखो तो सी और एच के लिए जगह नहीं है, मिनिमम देखो तो सी और एच के लिए ये जगह बनेगी, बट एच जो है थर्ड पे नहीं आ सकता, मतलब ये वाला पूरा केस मेरा कैंसिल आउट हो गया। इधर से देखो तो नीचे कोई स्पेस नहीं दिख रही मुझे, सी और एच के लिए सिर्फ यही स्पेस दिख रही है, लगा दिया इसको मैंने। आगे देखो बी से दूसरे फ्लोर ऊपर पे रेड वाला पर्सन है और बी और ई के बीच में कौन है? एक पर्सन है जिसमें बी ई से ऊपर है। उसने बोला था ना ई से टू फ्लोर्स अबव कौन है? बी है। क्लियर? ई और बी से देख सकते हैं और यहाँ बी और रेड से देख सकते हैं। सबसे पहले ई और बी को अरेंज करते हैं, तो मिनिमम से मिनिमम ई को मैं यहाँ लगा सकती हूँ और बी को मैं यहाँ लगा सकती हूँ, क्योंकि नीचे मुझे कोई स्पेस नहीं दिख रही। क्लियर? और बी से ऊपर वाले दूसरे फ्लोर पे कौन आ जाएगा मेरे पास? रेड, तो रेड मैंने लगा दिया। और एक ही बचा एफ, एफ को क्या पसंद है? ग्रीन कलर पसंद है, तो एफ ग्रीन पे आ गया। ये हमारी फाइनल अरेंजमेंट बन चुकी है। आई होप ये आपको क्लियर होगी। आप भी दो दो पॉसिबिलिटीज बना के साथ में चला करो ताकि कोई भी चीज जो आपको बार बार काटनी ना पड़े या इरेज ना करनी पड़े। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। This is a type of flat and floor based puzzle. Flat plus floor. Screenshot ले लीजिए फटाफट से।
देखो क्वेश्चन में क्या बोलता है, हमारे पास टेन पर्सन है जिनके नाम हमें दे रखे हैं, जो कि एक फाइव स्टोरी बिल्डिंग में रह रहे हैं। ग्राउंड फ्लोर वन है और टॉप मोस्ट फ्लोर फाइव है। Each of the floor has two flats as flat one and flat two, दो फ्लैट्स हैं। Flat one of floor two is immediately above flat one of floor one. ठीक है, यहाँ पे देखो थोड़ा सा आगे और पढ़ोगे ये चीज समझ में नहीं आती ना, तो सिर्फ ये देख लिया करो कि flat one is to the west of the flat two. मेरे को कभी भी आज तक ये चीजें समझ नहीं आई हैं, ये वाली चीजें, तो मैं सिर्फ यही ढूंढती थी कि कौन ईस्ट और वेस्ट में है। तो फ्लैट वन वेस्ट में है तो वेस्ट में बना देते हैं। तो यहाँ पे ये फ्लैट वन वेस्ट में आ जाएगा और ये फ्लैट टू, और यहाँ पे पर, आ, क्या आ जाएंगे, फ्लोर्स आ जाएंगे, और इधर भी फ्लोर्स आ जाएंगे, और ये हमारा फ्लैट वन आ जाएगा, ये हमारा फ्लैट टू आ जाएगा। आगे हमारे पास फर्दर इंफॉर्मेशन है तो इंफॉर्मेशन पे ही चलते हैं। Kasim lives an odd numbered floor. Kasim जो है ऑड नंबर पे रहेगा फ्लोर पे, मतलब कसीम जो है या तो वन पे या थ्री पे या फाइव पे। Both Tahir and Biden lives in the same flat number. Flat number मतलब दोनों या तो फ्लैट वन में रहेंगे या फ्लैट टू में रहेंगे, फ्लोर उनके चेंज हो सकते हैं। फ्लोर क्यों चेंज हो सकते हैं? क्योंकि उसने फ्लैट के बारे में सेम बोला है। मतलब यहाँ पे हम लिख लेंगे ताहिर और बिदेन सेम फ्लैट, इनके फ्लैट सेम होंगे, फ्लोर का उसने कुछ नहीं बोला। Rehan and Ansh live in the same floor. Rehan और अंश सेम फ्लोर पे का मतलब क्या है, या तो दोनों फर्स्ट पे ही फ्लोर पे हैं, फ्लैट चेंज हो सकते हैं। अगर दोनों सेम फ्लोर पे हैं तो डेफिनेट सी बात है एक फ्लैट वन में होगा, एक फ्लैट टू पे होगा, राइट। तो इन दोनों के क्या है, सेम फ्लोर है। आगे पढ़ लेते हैं। Chris does not live on flat number two floor number one. Flat number two, flat number two floor number one ये वाला है, यहाँ पे क्रिस नहीं आएगा तो यहाँ पे इसको काट देते हैं। ठीक है, थोड़ा सा खुला ही बना लो ताकि बीच में हम लोग लिख सकें। There is a gap of two floors in which Kasim and Piyush lives. दो फ्लोर का गैप है किसमें, कसीम और पीयूष में। तो ये कसीम, सॉरी यू आ गया, और ये पीयूष, ऊपर नीचे दोनों हो सकते हैं irrespective of their floor numbers. Both Piyush and Kasim did not live in the same flat number. दोनों सेम फ्लैट में नहीं रहेंगे, उसका मतलब क्या है कि दोनों, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल लेके बताती हूँ यहाँ पे, वेट फॉर अ सेकेंड। मान लो कसीम यहाँ पे है तो दो मैंने फ्लोर छोड़े तो पीयूष यहाँ नहीं आएगा, तो फिर पीयूष हमारा यहाँ पे आएगा। समझ में आ रहा है? दोनों फ्लोर अलग अलग फ्लैट्स में है, मतलब एक फ्लैट वन में होगा, एक फ्लैट टू में होगा। तो इसको यहाँ से हम लोग इरेज कर देते हैं।
आगे देखो, अच्छा ये इनके डिफरेंट फ्लैट्स है ना, तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे different flats. Tahir lives immediately above Piyush in the same flat number. Tahir जो है पीयूष से इमीडिएटली अबव है सेम फ्लैट में, मतलब या तो दोनों फ्लैट वन में है या टू में है, राइट। तो यहाँ से ताहिर और पीयूष, इधर से हम लोग शुरू कर सकते हैं। देखो कैसे, फॉर एग्जाम्पल, अच्छा मेरे को ये नहीं पता ना, लेकिन, अ, फ्लैट वन है या फ्लैट टू है, तो हम लोग इसको यहीं छोड़ देते हैं, थोड़ा सा और इन्फॉर्मेशन मिलेगा फिर आगे चलते हैं। There is a gap of one floor in which Tahir and Biden lives. तो ये ताहिर और बिदेन, इनके बीच में एक फ्लोर का गैप है, फ्लोर गैप। और यहाँ पे आपको पता है कि सेम फ्लैट में है, तो ये लोग मतलब एक ही इसी वाले में ही आएँगे, जैसे यहाँ पे और यहाँ पे, इनका यहाँ पे चेंज नहीं होगा क्योंकि सेम फ्लैट है। Ethan, who lives on an odd numbered, even numbered floor, live below Ansh and both live in same flat number. Ethan जो है इवन नंबर्ड पे रहेगा और अंश के नीचे रहेगा। ये अंश है, इससे नीचे कौन है? एथन, इवन नंबर्ड फ्लोर पे, और दोनों सेम फ्लैट पे हैं, सेम फ्लैट पे। Clear? Dinesh lives above Sudhir and both live in the same flat number. Dinesh जो है सुधीर के ऊपर रहेगा और सेम फ्लैट में रहेगा, मतलब एक ही कॉलम में आएँगे। उसके बाद बोला है Chris and Sudhir neither live in the same flat number nor on same floor number. Chris और सुधीर दोनों अलग-अलग फ्लैट में आएँगे और अलग-अलग फ्लोर पे आएँगे। Chris, Sudhir different flat and floor. Dinesh lives below Chris who lives on in flat number 1. Chris जो है फ्लैट नंबर 1 में रहेगा and both lives on different flats. Dinesh lives below Chris. Chris से नीचे रहेगा कौन? दिनेश। और क्रिस जो है फ्लैट 1 में आएगा। समझ में आ गया? ये हमारे पास इंफॉर्मेशन थी पूरी की पूरी। अब हम लोग इसको ना, अ, प्लॉट करना शुरू करते हैं। सबसे पहले देखो यहाँ पे कसीम और पीयूष से शुरू करते हैं हम लोग, ठीक है। यहाँ से हमारा क्वेश्चन बनने लगेगा। कसीम के दो, अ, फ्लोर छोड़ के पीयूष है, लेकिन डिफरेंट फ्लैट में। यहाँ से शुरू करेंगे तो ये आ जाएगा कसीम, ये दो मैंने यहाँ से जोड़ा, इधर आ जाएगा पीयूष, ठीक है। पहले फ्लैट 1 में लेके देखते हैं, नहीं सही बैठा तो हम लोग फ्लैट 2 में लेके देखेंगे कसीम को, फिर पीयूष को, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगा पीयूष, ठीक है? पीयूष से एकदम ऊपर कौन है? ताहिर है। तो एकदम ऊपर ताहिर है तो ताहिर यहाँ आ जाएगा, ताहिर यहाँ आ जाएगा। उसके बाद बोला है कि ताहिर और बिदेन किसमें है? सेम फ्लैट में। और कसीम को वन थ्री फाइव था तो मैंने कसीम को फाइव पे ही रखा है, बाकी फोर पे नहीं आ सकता तो ये अच्छा, ये फोर पे नहीं आ सकता तो ये गलत हो जाएगा, हमें वन थ्री या फाइव में ही रखना पड़ेगा। तो इट्स बेटर पहले फाइव पे ही चेक कर लेते हैं दोनों फ्लैट्स के अकॉर्डिंग, है ना। तो यहाँ पे कसीम आ जाएगा और यहाँ पे दो छोड़ के पीयूष आ जाएगा। पहले फाइव पे चेक करेंगे, नहीं सही आया फिर थ्री पे आएँगे, ये आ जाएगा ताहिर। यहाँ तक हमारा बन गया। ताहिर और बिदेन में एक फ्लोर का गैप है, ये वाला एक फ्लोर का गैप है और दोनों सेम फ्लैट में है। तो अगर मैं ऊपर देखूँ तो बिदेन यहाँ आ सकता है, नीचे देखूँ तो बिदेन यहाँ आ सकता है, ऊपर देखूँ तो भी यहाँ आ सकता है, नीचे देखूँ तो भी यहाँ आ सकता है, दोनों जगह आ सकता है। क्या बिदेन से रिलेटेड और कोई इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ पे दे रखी है? आई थिंक नहीं दे रखी, तो एक बार इसको होल्ड पे रखते हैं। यहाँ पे इसने बोला है रेहान और अंश जो है सेम फ्लोर पे हैं और अंश के नीचे कौन रहेगा? एथन, जो कि इवन नंबर्ड फ्लोर पे रहेगा। अगर मैं रेहान और अंश का देखूँ तो मेरे पास या तो ये वाली जगह खाली है या बिदेन को अगर यहाँ पे मैं ना रखूँ तो ये वाली जगह खाली है। एक तो ये वाली जगह खाली है और एक ये वाली जगह खाली है, अगर बिदेन को हम लोग यहाँ पे नहीं रखेंगे। लेकिन हमें पता है यहाँ पे कि अंश के नीचे डेफिनेटली ईथन ने आना है, तो यहाँ पे हम लोग रेहांश और ईथन को, अंश को नहीं रख सकते। मतलब रेहान और अंश यहाँ आएँगे इस फ्लैट या फ्लोर पे। तो आर और ए मैंने डाल दिया ताकि एक निशानी रह जाए कि अंश और रेहान यहाँ पे आएँगे। तो ये भी यूज हो चुका है, इसको भी कैंसिल आउट करते हैं, मतलब हो गया। अंश के नीचे ईथन रहेगा इवन नंबर्ड फ्लोर पे, सेम फ्लैट में। तो मेरे पास अंश के नीचे ईथन है इवन नंबर्ड फ्लोर पे। अगर मैं अंश को यहाँ रखूँ तो इवन नंबर्ड फ्लोर पे ऑलरेडी पीयूष बैठ चुका है। अंश को यहाँ रखूँ तो इवन नंबर फ्लोर पे कौन आ जाएगा? ईथन आ जाएगा, आ सकता है। और अगर अंश यहाँ आ गया तो रिहान कहाँ आ जाएगा? फोर्थ पे। ठीक है, यहाँ पे अंश आ जाएगा, यहाँ पे रिहान आ जाएगा। और सिमिलरली इस केस में भी हम लोग अंश को यहाँ नहीं रख सकते क्योंकि नीचे ऑलरेडी पीयूष बैठ चुका है, तो अंश हमारा यहाँ आ जाएगा और रिहान हमारा उधर आ जाएगा। ये अंश आया, इसका एक छोड़ के कौन आ जाएगा? Ethan, which is on an even numbered floor. ये भी हो गया। अब देखो कौन कौन बच रहा है। ये रेहान है, ये अंश है, ये भी अंश है, रेहान है।
Now we have left, यहाँ से देखो क्रिस के नीचे नीचे दिनेश आएगा और डिफरेंट फ्लोर, डिफरेंट फ्लैट पे। अगर ये फ्लैट वन है तो इसका कौन सा हो जाएगा, फ्लैट टू, दिनेश आएगा फ्लैट टू में। क्लियर? क्रिस के नीचे दिनेश है और दिनेश के नीचे सुधीर है, कौन से फ्लैट में, फ्लैट टू में। क्रिस के नीचे दिनेश है, दिनेश के नीचे कौन है, सुधीर है। तो अगर मैं फ्लैट टू की बात करूं तो मेरे पास या तो बिदेन यहाँ आएगा तो ये वाली जगह खाली होगी, या बिदेन यहाँ आएगा तो ये वाली जगह खाली होगी। मेरे पास दिनेश और सुधीर के लिए दो जगह खाली हो ही नहीं रही, रही मतलब फर्स्ट वाला केस ये वाला कैंसिल जिसमें मैंने कसीम को फिफ्थ पे रखा था। इधर से अगर मैं देखूं क्रिस मेरा फ्लैट वन ऊपर आएगा तो क्रिस डेफिनेटली यहीं आएगा, ऊपर आना चाहिए तो फिफ्थ पे ही आएगा। क्रिस यहाँ पे आ गया तो बिदेन यहाँ पे आ जाएगा। क्रिस ऊपर आया, क्रिस से नीचे मेरे पास कौन था, दिनेश, और दिनेश से नीचे कौन था मेरे पास, सुधीर। I guess सब लोग आ गए। Sudhir and Chris are on different floor, तो सुधीर यहाँ पे है और क्रिस यहाँ पे है फ्लैट वन और फ्लैट टू में। बाकी सारी इन्फॉर्मेशन करेक्ट हो चुकी है, मतलब जो मैंने फिफ्थ पे कसीम को रखा था वो वाला मेरा एकदम सही बन चुका है कंसीडरिंग सेकेंड सिचुएशन को। फर्स्ट सिचुएशन हमारी गलत हो चुकी है। अगर यहाँ से मान लो हमारी दोनों सिचुएशन गलत होती फिर मेरे को कसीम को थर्ड पे रख के देखना पड़ता, ठीक है। और अगर मैं कसीम को थर्ड पे रख के देखती, मैं आपको यहाँ से लगा के बता देती हूँ, अगर मैं कसीम को थर्ड पे रखती तो फिर दो छोड़ के मेरे पास पीयूष आता ही नहीं, ना तो ऊपर ना तो नीचे, तो थर्ड पे तो वैसे ही कैंसिल था, मतलब कसीम को फिर फर्स्ट पे रखना पड़ता, फिर दो छोड़ के हमारे पास पीयूष यहाँ पे आता, फिर वो वाली सिचुएशन पूरी हमें बनानी पड़ती, ठीक है। तो इट इज योर लक कि कहाँ से आप लोग शुरू करते हो, कोशिश किया करो जहाँ से आपकी सिक्स सेंस का है वहीं से शुरू करो, अदरवाइज फिर क्या होता है ना कि क्वेश्चन दोबारा दोबारा से बनाना पड़ जाता है। तो case number second is true. बाकी मैं इसके एक्स्ट्राज को हटा देती हूँ ताकि कोई भी कंफ्यूजन आपको ना रहे। Okay, you can also take the screenshot if you want to. Moving on to the next question, and this is probably the last question. ये भी हमारे पास फ्लैट और फ्लोर, फ्लोर का ही क्वेश्चन है, फ्लैट एंड फ्लोर का। I hope you had taken the screenshot, अभी तक तो ले ही लिया होगा। Now let us start the question. Ten people हैं हमारे पास, नाम उनके दे रखे हैं। Three flats on each of the four floors, out of which two flats are vacant. हमारे पास फ्लोर चार हैं और हर फ्लोर पे फ्लैट तीन है, मतलब चार इंटू तीन हमारे पास जगह कितनी हुई बारह, लेकिन लोग कितने हैं दस, तो जाहिर सी बात है दो फ्लैट्स तो वैकेंट ही होंगे ना। Clear? The flats are numbered as one two three on each of the floors. सबसे पहले हम लोग फ्लोर देख लेते हैं। चार फ्लोर्स हैं, यहाँ पे भी चार फ्लोर्स हैं, दो केसेस बना लिए।
And are left to the right on the floor respectively as per north direction. इसका मतलब क्या है? लेफ्ट से लेके राइट में, मतलब लेफ्ट से लेके राइट में कैसे? 1 2 3, 1 2 3, ये लेफ्ट से राइट हो गया एज पर नॉर्थ डायरेक्शन, मतलब जैसे अभी आप बैठे हो, हम लोगों ने seatingarrangement करी है ना, उस अकॉर्डिंग ये बोल रहा है। Flat 1 of floor 2 is exactly above flat 1 of floor 1। ये देखो फ्लैट 1 फ्लोर 1 का और ये फ्लैट 1, अ, फ्लोर 2 का, तो फ्लोर 2 का फ्लैट 1, अ, फ्लोर 1 से इमीडिएटली अबव है, तो हमने अरेंजमेंट जो है वो सही बनाई है एकदम। इसको हटा देते हैं। आगे हमारे पास फर्दर इंफॉर्मेशन है यहाँ से। Wasim stays on flat number 1 of the floor just below the floor on which Sakshi stays. Sakshi के जस्ट नीचे वाला फ्लोर, ये वाला फ्लोर, इस पे कौन रहेगा? वसीम रहेगा, जो कि कौन से फ्लैट पे है? फ्लैट नंबर 1। साक्षी का फ्लैट हमें नहीं दिया गया तो हम लोग नहीं लिखेंगे। फ्लोर, फ्लैट 2 भी हो सकता है, फ्लैट 3 भी हो सकता है। फ्लैट 2 ऑफ फ्लोर 2 इज एम्प्टी। फ्लैट 2 फ्लोर 2 का एम्प्टी है, तो यहाँ से ये एम्प्टी हो जाएगा, यहाँ से ये एम्प्टी हो जाएगा। Sakshi stays on flat number 2 on one of the floors. Sakshi किसमें है? फ्लैट 2 में है। हो गया। Urvashi stays on flat number 2। 2 में और कौन कौन है? देखो 2 में हमारे पास एक तो साक्षी है, एक उर्वशी है। Tina stays on flat number 3 of the same floor on which Wasim stays. Wasim जिस फ्लोर के ऊपर है, वसीम जिस फ्लोर के ऊपर है, उसी फ्लोर में कौन है? टीना। दोनों का क्या है? Same floor. क्लियर? और टीना कौन से है? फ्लैट नंबर 3 पे। Flat right to the Sakshi is empty. Sakshi के राइट वाला फ्लोर, साक्षी है फ्लैट 2 पे, मतलब डेफिनेटली एक फ्लैट 3 क्या है? एम्प्टी है। एक फ्लैट 3 क्या है? एम्प्टी है, और जस्ट साक्षी के राइट वाला है, तो ये साक्षी है, इसके जस्ट राइट वाला। Flat on which Ruhi stays is below the flat of Sakshi such that both of them are living in different flats. Ruhi का जो फ्लैट है, साक्षी से नीचे कौन है? रूही, और दोनों का क्या है? डिफरेंट फ्लैट है। साक्षी फ्लैट 2 पे है, मतलब रूही जो है या तो 1 पे होगी या 3 पे होगी। फ्लैट नंबर 3 और floor number 4 is empty. Flat number 3 जो है फ्लोर नंबर 4 का एम्प्टी है। और ये मैंने आपको बताया था, ये वाला जो फ्लैट 3 एम्प्टी है, ये एकदम राइट किसके है? साक्षी के, मतलब यहाँ पे कौन आ जाएगी?
साक्षी, और यहाँ पे कौन आ जाएगी? साक्षी। साक्षी से रिलेटेड क्या था? साक्षी के एकदम नीचे वसीम है फ्लैट वन पे, तो एकदम नीचे वसीम आ जाएगा और यहाँ से भी एकदम नीचे कौन आ जाएगा? वसीम। क्लियर? इतना सबको क्लियर है? तो ये कैंसिल आउट कर देते हैं, ये भी कैंसिल आउट कर देते हैं। साक्षी और उर्वशी फ्लैट, फ्लैट टू पे है, तो उर्वशी हमारे पास यहाँ पे भी आ सकती है और यहाँ पे भी आ सकती है, कोई बात नहीं। वसीम और टीना सेम फ्लोर पे है, लेकिन टीना फ्लैट नंबर थ्री पे है, तो वसीम फ्लोर थ्री पे है तो टीना यहाँ पे आ जाएगी और टीना यहाँ पे आ जाएगी। ये भी बन गया, इसको भी कैंसिल आउट कर देते हैं। साक्षी से नीचे रूही है और यहाँ पे वो फ्लैट वन या थ्री पे हो सकती है। अगर मैं साक्षी से नीचे यहाँ पे देखूं तो रूही नहीं आ सकती, और यहाँ पे देखूं तो रूही यहाँ पे, यहाँ पे आ सकती है, यहाँ पे और यहाँ पे भी आ सकती है, दोनों केसेस हैं, कोई बात नहीं। Jordan stays on the flat right to the Urvashi. Urvashi के राइट वाले फ्लैट में कौन है? जॉर्डन है। ध्यान से देखो, उर्वशी कौन से पे थी? फ्लैट टू पे थी। अगर मैं उर्वशी को यहाँ लगाऊं तो जॉर्डन नहीं आ सकता, उर्वशी को यहाँ मैं लगा नहीं सकती, मतलब उर्वशी यहाँ आ जाएगी तो जॉर्डन कहाँ आ जाएगा? यहाँ पे। बाकी को रिमूव कर देते हैं। अच्छा ये तो एम्प्टी था ना, दोबारा से बनाना पड़ेगा। ये एम्प्टी था और यहाँ पर आ सकती है कौन? Ruhi. Yuri and Veena stays on the same floor. Same floor पे मतलब फ्लोर वन पे भी हो सकता है, टू पे भी हो सकता है, थ्री पे भी हो सकता है। तो यूरी और Veena, U and Y. Tina and Yuri are not sharing the same flat number. Tina और यूरी, टीना फ्लैट थ्री पे है तो यूरी फ्लैट थ्री में नहीं आ सकती, मतलब यूरी यहाँ तो नहीं आएगी, ठीक है। अगर यहाँ पे नहीं आएगी तो वीना भी यहाँ नहीं आएगी, तो इसको भी हम लोग एक बार पूरा कर ही लेते हैं। टीना आ गई थी, इधर उर्वशी आ जाएगी, इधर जॉर्डन। और अगर मैं यूरी और वीना को देखना चाहूँ तो यहाँ पे तो यहाँ पे नहीं आ सकते, यहाँ पे और यहाँ पे नहीं आ सकते, मतलब सिर्फ और सिर्फ सेकंड फ्लोर ही बच रहा है हमारे पास। तो अगर हमारे पास यूरी किस पे नहीं है, फ्लैट थ्री में नहीं है, तो फ्लैट वन में तो आ ही सकता है। इधर वीना आ सकती है और इधर हमारे पास यूरी आ जाएगा। ये वीना आ गई और ये हमारे पास यूरी आ गया। वैसे मेरे को लगता है एक केस में बन ही जाएगा ये। Zoya does not stay on the top floor. Zoya top floor पे नहीं है तो यहाँ पे फर्स्ट, फोर्थ फ्लोर पे नहीं आएगी। जोया यहाँ पे भी आ सकती है, जोया यहाँ पे भी आ सकती है। अगर मैं कंसीडर करूँ तो मेरे पास रूही के लिए सिर्फ और सिर्फ यही जगह बच रही है।
सिर्फ यही थी क्योंकि मैंने यहाँ पे, यहाँ पे और इधर और इधर लगाया था रूही को, तो रूही के लिए एक ही जगह थी। दैट मीन जोया कहाँ पे आ जाएगी, यहाँ पे। और हमारे पास बच कौन सा रहा है यहाँ पे, जेवियर। तो जेवियर हमारा यहाँ आ जाएगा और यहाँ पे हमारी अरेंजमेंट एकदम पूरी हो चुकी है। ये सिंगल अरेंजमेंट में ही बन गया हमसे, डबल अरेंजमेंट इसमें रिक्वायर्ड नहीं थी क्योंकि केसेस इसमें बने नहीं रहे। So this is the final arrangement. I hope आपने ये अरेंजमेंट खुद से भी अगर साथ साथ में बनाई है तो एकदम सही बनाई होगी। इसके मैं एक्स्ट्राज रिमूव कर देती हूँ ताकि कोई भी कंफ्यूजन ना हो। ये रही। So this was all for today. I hope you enjoyed the session and this is about the PDF course. PDF course के बारे में ये है। डेली के प्रैक्टिस क्वेश्चंस आपको यहाँ पे मिलेंगे। 60 डेज का प्लान, डे वाइज प्लान है एंड, uh, इसमें हमारे 9000 प्लस क्वेश्चंस है, दोनों ही लैंग्वेजेस के, हिंदी के और इंग्लिश के भी, और सभी के सभी टॉपिक्स के, सारे के सारे टॉपिक्स इंक्लूड है प्री और मेंस के। यहाँ पे एनुअल टेस्ट पैकेज आपके पास है तो 450 का पड़ेगा और अगर नहीं है तो आपको 500 का ये यहाँ पे पड़ जाएगा। ये सर्कल थोड़ा सा गलत लग गया। यहाँ पे 500 रुपीज का हमारे पास Annual Mock Test Package है, जिसमें 1 ईयर की वैलिडिटी है, प्लस आपको यहाँ पे सारे के सारे मॉक टेस्ट मिलेंगे, full length, sectional, mini mock, speed booster, सारे के सारे जो कि अगले एक साल में आने वाले हैं जब से आपने मॉक टेस्ट परचेज किया है। वेबसाइट मतलब पीसी पे भी एक्सेस कर सकते हो और मोबाइल पे भी एक्सेस कर सकते हो, इंग्लिश में भी है, हिंदी में भी है, तो कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं आएगी। All in one mock test हम लोग पीडीएफ, अ, सीरीज के साथ में चला रहे हैं, जिसमें 15 मॉक टेस्ट हमने आपको दिए हैं, सारे के सारे एग्जाम्स के, पीओ और क्लर्क के, Prelims और Mains के, एक एक सबका है। 15 मॉक टेस्ट है, एवरी सैटरडे एंड वेंसडे आपके पास आता है और ये ऑलरेडी स्टार्ट हमने कर लिया है। एनुअल पैकेज आपके पास है तो this is free for you, अगर नहीं है तो आपको ये अलग से लेना पड़ेगा। टेक्निकल सपोर्ट के लिए आप यहाँ पे मेल कर सकते हो एंड इंस्टाग्राम पे आप मुझे यहाँ पे डीएम कर सकते हो, कोई पर्सनल क्वारी आपकी अगर है तो। ये हमारे अदर चैनल्स हैं, अदर प्लेटफॉर्म्स हैं, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना। टेलीग्राम चैनल पे अपडेशन आपको मिलती रहती है सभी क्लासेस की, प्लस वेबसाइट पे काफ़ी सारा फ्री कंटेंट भी है, तो आप वहाँ से भी फ्री कंटेंट चेकआउट कर सकते हो। So this was all for today. I hope you enjoyed the session. Till then stay tuned, good luck, stay happy, stay blessed and keep smiling.